नाज़रीन आदाब। आज हमारे साथ Professor Sahar Ansari हैं जो Pakistan से यहाँ तशरीफ़ लाए हुए थे। Sahar Ansari साहब हमारी उर्दू शायरी का जाना पहचाना नाम है, बहुत ही अहम और मोतबर नाम है। हम हमने इनसे सुबह दरख्वास्त की थी कि ये कुछ वक्त हमें दें। आज हम इनसे उर्दू शायरी और हिंदुस्तान और Pakistan और ख़ास तौर से ये आर्ट्स काउंसिल Pakistan कराची जो है उसके नायब सदर भी हैं, उसके हवाले से बात करेंगे। आप कराची में कराची यूनिवर्सिटी के सदर शोबा उर्दू भी रहे हैं। आ, ये तमाम चीज़ें हमारी गुफ्तगू का आज हिस्सा बनेंगी। सहर साहब, आपका खैर मकदम है हिंदुस्तान में भी और Rekhta के लिए भी।
जी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम
आर्ट्स काउंसिल के हवाले से हम शुरू करते हैं ये बात।
जी।
आप वहाँ पे नायब सदर हैं।
ज़रूर जी। जी हाँ।
आर्ट्स काउंसिल का बेसिकली काम क्या है वहाँ पे Pakistan में, वो किस तरह के प्रोग्राम?
जी। असल में ये है कि वहाँ तकरीबन ये जो है ये सन अट्ठावन से यानी 1958 से ये कायम हुई है।
जी।
उसमें शुरू में इसके कोई बहुत ज़्यादा ऐसे सरगर्मियाँ नहीं थीं, लेकिन बाद में ये हुआ कि इसको एक ऐसा तहज़ीबी और सकाफ़ती मरकज़ बनाया जाए कि जिसमें मुख्तलिफ़ जो नई नस्ल के लोग हैं उनकी नुमाइंदगी भी हो।
तो ये सरकारी इदारा है या प्राइवेट?
उनकी नहीं, ये एन जी ओ है ये, लेकिन कुछ इमदाद मिलती है सरकार से भी। वहाँ की मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है वो देती है, कभी चीफ मिनिस्टर की तरफ से, कभी कमिश्नर की तरफ से, लेकिन अलग है क्योंकि मेंबरशिप इस वक्त आप खुश होंगे इस बात से कि साढ़े पाँच हज़ार मेंबर हैं उसके अब, और बाय इलेक्शन होता है हर साल जो है इलेक्शन होते हैं, उसमें ऑफिस बेयरर्स भी आते हैं और उसके साथ जो आम जो गवर्निंग बॉडी के मेंबर्स हैं वो आते हैं।
बहुत। तो वहाँ पे अदबी सरगर्मियाँ ज़्यादा रहती हैं या और तरह की
अदबी सरगर्मियाँ हैं, इसके अलावा मौसीकी है, मौसीकी क्लासें होती हैं, फ़ाइन आर्ट्स की, जी हाँ, पेंटिंग की क्लासें होती हैं।
फाइन आर्ट्स से जुड़ी हुई तमाम चीज़ें?
अभी फेस्टिवल हुआ था, यूथ फेस्टिवल, उसमें ग्यारह आइटम्स थे और हर एक में अव्वल आने वाले को एक लाख रुपया इनाम दिया गया था।
जी।
और सारे बच्चे यानी नई नस्ल के स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी के लोग थे और तकरीबन उनकी तादाद पंद्रह सोलह हज़ार के करीब रही।
जी।
तो इस तरह से गोया एक बहुत ही ज़्यादा गहमा गहमी है।
जी।
और अब हम एक रिसाला भी अर्जंग के नाम से निकाल रहे हैं जिसमें फ़नून लतीफ़ा की नुमाइंदगी होगी।
जी। जी।
तो इस तरह से मौसीकी की कॉन्फ्रेंसें होती हैं। आपके यहाँ वो आए थे उस्ताद हामिद अली ख़ां, वो आते हैं, राहत फ़तेह अली ख़ां आते हैं और भी गुलूकार आते हैं।
हामिद साहब, हाँ।
तो एक बहुत ही अच्छा इदारा ये है जिससे लोग दिलचस्पी लेते हैं।
अच्छा, तो सहर साहब, अब कभी कभी हमें सुनने में ये मिलता है कि आर्ट, अदब, लिटरेचर की तरफ नई नस्ल जो है वो उतनी दिलचस्पी नहीं लेती है।
जी।
आप चूँकि इतने बड़े इदारे के नायब सदर हैं और ये सब सरगर्मियाँ वहाँ पे रहती हैं, आप ये सब करते हैं, तो रिस्पांस जो है नई नस्ल जो है उससे किस तरह का मिलता है आपको?
जी जी बहुत ज़्यादा है, बहुत अच्छा रिस्पांस है। अब जैसे मैंने अर्ज़ किया आपसे कि तकरीबन पंद्रह सोलह हज़ार बच्चे जो हैं वो आए हैं, जिनमें ख़वातीन और ज़ाहिर है लड़के लड़कियां सब थीं, और स्कूल के यानी पंद्रह साल से लेके और उनतीस साल तक के रेंज में बुलाया गया था। तो ये सब आए थे और बराबर दिलचस्पी ली है, ड्रामेटिक्स में ली है, वीडियो बनाए हैं, ख़ुद वहीं the spot उन्होंने पेंटिंग करके दिखाया है, इससे राइटिंग हुई है।
अच्छा।
तो अंदाज़ा हो रहा है कि तालिब इल्म जो है और नई नस्ल के लोग वो जो कि इस तरह के फोरम्स की तलाश में रहते हैं, उन्हें ये जो मयस्सर आया है तो इसका बड़ा अच्छा रिस्पांस है।
अच्छा, तो ये जो आपका इदारा है, तो इस इदारे में बाकायदा जैसे आपने फरमाया कि इलेक्शन के ज़रिए मुंतखब किए जाते हैं सदर, नायब सदर, तो सरकार जो है वो कितनी मदद करती है आपकी, किस तरह मदद करती है?
जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ। जी। इसमें यह है कि जो कमिश्नर हैं वो इसके एक्स ऑफिशियो प्रेसिडेंट होते हैं।
अच्छा।
और जितना भी इंतज़ामी काम होता है और इलेक्शन कमिश्नर भी वही होते हैं, उनका जो अपना दफ्तर है वही सिक्योरिटी को भी देखता है, वही उसकी तमाम जो कि शफाफ इंतखाब हो उसके लिए भी वही जो है वो तवज्जो देते हैं।
जी। तो सहर साहब, ये जो Pakistan की इस वक्त ये सूरत हाल है Pakistan, पूरे Pakistan की, आ, वो चाहे उसको सियासी सूरत के तौर पर देखा जाए तो क्या Pakistan में जिस तरह का हम सुनते हैं हिंदुस्तान में बैठ के, तो क्या ये जो इदारे ये जो अपना काम कर रहे हैं उसमें मौसीकी है, रक्स है, पेंटिंग है, शायरी है, तो उनको किसी किस्म का कुछ ख़तरा है?
जी। जी। नहीं, वही मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि मैंने हम लोगों ने वहाँ पर एक तरह का अमली नारा जिसको कहिए, जिस पर अमल हो रहा है, वो ये है कि बम का जवाब कलम। तो कलम से मुराद सारा आपका फ़ुनून लतीफ़ा सब उसमें आ जाते हैं।
जी बिल्कुल सही बात है। जी।
तो ये तो है कि कहीं कहीं महसूस होता है कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा फंडामेंटलिज्म है वो इसको नहीं पसंद करते, लेकिन ज़्यादातर हमें इसमें कामयाबी होती है।
जी।
कई दफ़े ऐसा भी हुआ है कि ख़ुद शहर कराची में मालूम हुआ कि फ़लाँ जगह फायरिंग हो गई या बम छूट गया या फ़लाँ जगह जो है वो रैली निकल रही है, लेकिन हमारे अपने प्रोग्राम जारी रहे।
जी।
तो इस तरह से हम उससे अपने आप को यानी कि खौफज़दा नहीं कर रहे, बल्कि उसे हम एक मस्बत अंदाज में पेश कर रहे हैं जिसको शहरी खुद समझ रहे हैं कि हाँ उनके हक़ में ये बेहतर है।
जी। अच्छा, तो Pakistan में इस वक्त एक तो वो नस्ल है जो आपकी है या आपसे पहले लोग हैं, ज़फ़र Iqbal वगैरह हैं, अनवर शऊर हैं, और जो Pakistan से हिजरत करके बाहर चले गए हैं उसमें साकी फ़ारूकी हैं, अहमद मुश्ताक हैं।
जी जी हाँ जी हाँ जी जी हाँ जी हाँ
तो आपके बाद की जो नस्ल है वो ये Shayari या अदब की तरफ दिलचस्पी ले रही है, है Pakistan में रुझान अदब का?
जी जी हाँ जी हाँ, ये जो नाम आपने बताए हैं उनमें अब अनवर शऊर साहब तो इस वक्त भी मौजूद हैं, बड़ा नाम है इनका, ये बहुत अच्छा इनका मकाम है Shayari का। लेकिन इसके बाद की जो नस्ल आई है उनमें जैसे लियाकत अली आसिम हैं और ख़वातीन में शाहिदा हसन है, फ़ातिमा हसन है, और इसी तरह से
फ़ातिमा।
अंबरीन है।
अंबरी हसीब अंबर है। वो इसलिए अभी अनवर साहब ने नाम लिया, मैं रुक रहा था कि वो बेटी है मेरी, लेकिन वो यहाँ कई मुशायरों में आ भी चुकी हैं, अमेरिका भी जा चुकी हैं और उनका एक काफ़ी काम कर रही हैं। वो रिसाला भी असालीब के नाम से निकलता है।
जी जी बिल्कुल।
फिर एक मुबीन मिर्ज़ा हैं, वो भी बड़े अच्छे शायर हैं, वो मुकालमा उनका मैगज़ीन है और शॉर्ट स्टोरी राइटर भी हैं वो।
तराजिम भी करते हैं वो मुबीन मिर्ज़ा Ghalib.
इसके अलावा और भी अच्छे लिखने वाले हैं, एक आरिफ शफीक हैं, इसी तरह से वो अपने समाजी और सियासी मामलात पे लिखते हैं।
तो ये जो हमारी ज़बान है, ये तो अदब की बात हुई कि अदब ये लोग लिख रहे हैं।
जी
ज़बान जो Urdu ज़बान है, आ, उसको कुछ मसाइल दरपेश हैं Pakistan में, हिंदुस्तान में हम लोग समझते हैं कि कुछ कुछ मसाइल दरपेश हैं, लेकिन इस ज़बान के अंदर ताकत इतनी है कि ये अपना वजूद यहाँ पे मनवाए हुए है।
जी नहीं, वहाँ नहीं है ऐसा, इसलिए कि यानी अब जैसे सूबा सिंध है वो ख़ुद ब खुद अपने अमली मामलात में वो बाइलिंगुअल हो गया है, कोई मसला नहीं है।
Pakistan में इस ज़बान को कुछ मसाइल दरपेश हैं? जी जी
बलूचिस्तान में भी लोग बोलते हैं, सरहद में भी जो अब हमारा पख्तूनख्वा है, और पंजाब में तो आपको मालूम ही है कि क़याम Pakistan से पहले भी, अब इस वक्त भी अगर सफ़े अव्वल के आप लोगों को निकालें, चाहे वो कृष्ण चंद्र हो या राजेंद्र सिंह बेदी हो या Faiz हो या कासमी हो या मुनीर नियाज़ी हो, वो आपको वहाँ के ही लोग मिलेंगे।
जी। लिखने वाले वहीं पंजाब में।
तो इसलिए ऐसा तो कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन अच्छा ये होता कि उससे सरकारी या कौमी सतह पर भी मुकाम हासिल होता जो दूसरी जगहों पे कौमी ज़बानों को हासिल हुआ है। ये वहाँ अभी नहीं हुआ है। इसका हमें यानी इसके लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है, पढ़ रहे।
अच्छा, तो इसके लिए क्या आप वहाँ पे क्या कोशिशें कर रहे हैं कुछ?
उसमें इदारे हैं मुख्तलिफ, जैसे अकादमी अदबियात है, मुक्तदरा कौमी ज़बान है, और ये हमारा अदबी कौंसिल है, और इसी तरह से वो है आपके जो परफॉर्मिंग आर्ट्स का है हमारा इदारा, लोक विरसे का इदारा है।
जी
तो ये सब मिल के अपने अपने तौर पे काम कर रहे हैं, तो हो रहा है काम जो है।
बिल्कुल। जी। सहर साहब, मुशायरे के हवाले से, हालांकि आप आ, सिर्फ सिर्फ क्या मुशायरे के शायर वैसे भी नहीं हैं, आप बहुत संजीदा लिखते हैं और मुशायरे में जिस तरह चीज़ें पसंद की जाती हैं, ज़ाहिर है वो आपकी Shayari का बेशतर हिस्सा उस तरह का नहीं है, लेकिन फिर भी मुशायरे के हवाले से आप दुनिया भर में आपके सफ़र रहते हैं, हिंदुस्तान में भी, तो कैसा पाते हैं आप मुशायरे को?
जी जी
आज से 20-30 साल पहले जो Mushaira होता था, अब कुछ उसमें तब्दीली आई है, कुछ रंग बदला है मुशायरे ने अपना?
जी जी बहुत ज़्यादा बदल गया है, इसलिए कि एक तो वो रहे नहीं Pakistan और हिंदुस्तान में वो शोरा कि जिनको आप कहते थे कि ये सुपरस्टार हैं, और कलाम के लिहाज से भी और अपनी पढ़त के लिहाज से भी, शख्सियत के लिहाज से भी।
जी।
तो अब जो है वो अंदाज़ा ये होता है कि बाज़ जगह तो गुलूकारी को पसंद किया जा रहा है, बाज़ को इतना सस्ता और सादा कलाम जो तकरीबन फिल्मी गानों से मिलता जुलता हो वो पसंद किया जाता है।
जी। जी।
फिर वो आदाब Mushaira भी नहीं रहे। आप देखते होंगे कि लोग गाँव तकिया लगा के तकरीबन लेटे हुए सुन रहे हैं, कुछ छोटे ग्रुप बन जाते हैं, वो आपस में बातें भी कर रहे हैं, खाना भी खा रहे हैं, अगर किसी तरफ मुतवज्जे हुए तो देख भी लिया, वरना कोई ऐसी बात नहीं।
जी।
तो आदाब Mushaira जो है वो भी कम है। लेकिन बाज़ इदारे जो हैं, जैसे हमारा आर्ट्स काउंसिल करता है या ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस की तरफ से जो लिटरेचर फेस्टिवल होता है, उसके मुशायरे बड़े नज़्म ज़ब्त के साथ होते हैं, या हमारे शहर कायद का Mushaira होता है, तो ऐसा है।
लिटरेरी फेस्टिवल होता है। जी।
लेकिन जहाँ पर कोई ऐसा तहज़ीबी रुख नहीं है और लोग महज शौकिया Mushaira करते हैं, तो वहाँ पर मुझे लगता है कि इन्हितात आया है।
जी। कहीं ना कहीं। जी। नाज़रीन, ये थे Professor Sahar Ansari साहब। Professor Sahar Ansari हमारी Urdu shayari का बहुत अहम नाम है। आज इनसे हमने हल्की फुल्की गुफ्तगू की। अगली बार इन्हीं से किसी नए टॉपिक पे दोबारा बात करेंगे जब ये हिंदुस्तान तशरीफ़ लाएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी बहुत शुक्रिया।